हर दिन काम आने वाले ये दस टिप्स ज़रूर पढ़ें। नंबर एक, अगर कटे फल या सैलेड काले पड़ रहे हैं तो उस पर नींबू का रस या नमक डाल सकते हैं। बस ध्यान रखें कि नमक की मात्रा कम डालनी है, जिससे वह पानी न छोड़ें। नंबर दो, कुकर से दाल उफनने से कैसे बचाएँ? सभी घरों में दाल तो बनती ही है, साथ ही सभी महिलाओं और बैचलर जो बाहर रहते हैं उनकी एक शिकायत होती है कि कुकर में दाल पकाने से झाग और पानी उबलकर बहने लगती है। इसके अलावा कुकर का ढक्कन, कुकर के ढक्कन की सफाई भी गंदा हो जाता है, जिसे हर रोज़ धोना पड़ता है। ऐसे में आप दाल पकाते वक्त कुकर के ढक्कन बंद करने से पहले आधा चम्मच तेल डाल दें। इससे तेल पानी के ऊपर लेयर बना लेता है, जिससे झाग और पानी उबलकर बाहर नहीं बहते हैं। नंबर तीन, घर में अगर चींटियाँ आ रही हैं तो चींटियाँ आने वाली जगह पर थोड़ा सा कपड़े धोने का साबुन लगा दें, चींटियाँ भाग जाएँगी। नंबर चार, मिर्च को ख़राब होने से बचाने के लिए उसमें थोड़ी सी हींग रख सकते हैं। ऐसा करने से मिर्च लंबे समय तक चलेगी। वहीं हरी मिर्च का डंठल तोड़कर फ्रिज में रखने से भी मिर्च जल्दी ख़राब नहीं होती है। नंबर पाँच, लहसुन को आसानी से छीलने के लिए लहसुन की कलियों को थोड़े समय के लिए गर्म पानी में डाल दें। फिर कुछ देर बाद जब आप लहसुन छीलते हैं तो छिलका आसानी से निकल जाएगा। नंबर छः, अगर दो बर्तन आपस में फंस गए हैं तो फंसी हुई जगह पर थोड़ा सा तेल लगा दें। आधे घंटे बाद थोड़ा सा घुमाने से बर्तन निकल जाएगा। नंबर सात, कुछ कांच के बर्तनों में पानी के दाग धब्बे बहुत ज़्यादा जल्दी लगते हैं। इन्हें जितनी बार धो लें यह फिर भी गंदे ही दिखते हैं। ऐसे में आप चाय की पत्ती पानी से इन्हें चमका सकती हैं। एक पैन में दो कप पानी गर्म करें और बची हुई चाय की पत्ती डालकर उसे एक उबाल आने तक गर्म करें। इसके बाद पानी को छानकर एक बर्तन में निकालें। उसमें थोड़ा सा डिश सोप डालें और उसे अपने कांच के बर्तन को धो लें। आप देखेंगी कि आपके बर्तन एकदम चमक उठे हैं। नंबर आठ, आप जब भी आलू उबालती होंगी तो आपने देखा होगा कि कुकर अंदर से काला पड़ जाता है। इसे कितना भी रगड़े एक बार में यह साफ नहीं होता है।
साफ़ करने के लिए यह छोटी सी ट्रिक अपनाएँ। आलू उबालते समय उसमें नमक और एक नींबू का टुकड़ा डालकर सीटी लगाएँ। इसका छिलका भी जल्दी निकल जाएगा और कुकर अंदर से काला भी नहीं पड़ेगा। यही कुकर काला पड़ता भी है तो उसे छिलके से साफ़ कर सकती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।